हेलो गाइज वेलकुम तो माई यूट्यूब चैनल दे वर्ड ओफ एड्यूकेशन आज इस वीडियो में हम कवर अप करने वाले हैं नीम रियक्शन्स तो बेसिकली 12 स्टैंडर्ड में और्गनिक केमिस्ट्री की 30 नीम रियक्शन्स हैं जो हर बार बोर्ड एग्जैम्स में परमीय और बोसुत पोछी जाती हैं तो हम एक एक करके कोषिश करेंगे से विडियो में वी यह कवर अप करें। पहले हम भात करते हैं सेंड मेर रियक्शन है मेर रियक्शनैंपटोर्यूर्ण साइन्वीयर रियक्शनை टी है with the help of Dysonium salt Dysonium salt और जिसे हम बोलते हैं बैंजीन डैजोनियम क्लोराइड भी बोलते है ठीक है बैसिकली बैंजीन डैजोनियम क्लोराइड का फॉर्मुला भी होता है इसका फॉर्मुला होता है अगर आप लिखना चाहो तो c6 h5 and c6 h5 and 2 cl ठीक है यह डाइजोनियम से हम एक कोरेसपौंटिंग रियेजंट लेते हैं जिसके दोहरा हम क्या करते हैं अपना क्लोरिण ब्रोमीन और आयोडीन बना लश्सा कोरेस 1979 रियेंग लेना भागा अगर हम डाइजोनियम सौल्ट की रियेक्शन कराते है विदी प्रिजन अश्रव स्सॉप क्योपूर्श chloride और HCl होता है हमारा hydrogen chloride तो अगर हम disonium salt की reaction कराते हैं in the presence of cuprius chloride और hydrogen chloride तो हमारा क्या होगा हमारा बन जाएगा chlorine बन जाएगा और हमारी N2 gas क्या होगी बाहर निकल जाएगी ठीक है अगर हम disonium salt से हमें बनाना है bromine बनाना है तो हम क्या करेंगे हम disonium salt की reaction कराएंगे in the presence of cuprius bromide यानिकी Cu2 और Br2 और hydrogen bromide तो हमारा क्या होगा कि हमारा product बन जाएगा bromine और nitrogen gas क्या होगी बाहर निकल जाएगी और अगर disonium salt से ही cyanide प्राप्त करना है तो हम क्या करेंगी CuCn यानिकी cuprius cyanide और potassium cyanide के reaction कराएंगे disonium salt disonium salt की साथ हमारा क्या बन जाएगा cyanide और N-2 क्या होगी बाहर निकल जाएगी अब हम यहाँ पे potassium cyanide क्यो ले रहे है हम हीज़न nitrogen cyanide क्यों नहीं ले रहे है हम यहाँ पे hydrogen cyanide क्यों नहीं ले रहे है hydrogen cyanide हम इस ही हमारा साइनाइड ना लेके पोटिजन साइनाइड के प्रिजंस में अपना साइनाइड बनाते हैं तो यह थी हमारी सेनमेर रियक्षन और सेनमेर रियक्षन के अगर हम मेकैनिजम की बात करें क्या होता है कि हमारा डाइज़ोनिःम सौल है ठीक है यहां पे सबसे पहले यहां का यह वाला बॉंड भॉन ब्रेक हो जाएगा तो इस अगराबन पे पॉसितिव चाल जाएगा और यह कारबन की वैलंसी क्या ओगी यक्तम फ्री हो जाएगी तो मारे क्यों हो गा की यह जो नुक्लिक फाइल नंट्यकिंट में कि मोलं कुप्रिस कडोन में क्या करते हैं कि उठ एक चेलय विए में क्यों है क्या दोण डोन ये क्या है हम क्यों विर स्थी अधि की ये 176 के अब करते हैं अपनी सेकन्ड रेख्शन पर जह कि हैं जिसिकेंस और सैथ्भ रियक्षिन डोन हमैं क्या होते हैं अपना है निदी पर फो कि सैंड में यह बनाते हैं लाधार नोलग Yu spirit करते हैं गætman reaction के लिए अलग reagent यूज करते हैं आफ recabad के लिए हमने अलग reagent यूज की अवज अब देखते हैं getman reaction से हम dizonim salt से क्लोरीन और ब्रोमीन कैसे बनाते हैं तो मैंने पहले हमस्तम नज सॉल्ट जिसका ऐं तो पॉजिटेव प्लस you Appisen है दाइजूनियम साल्ट की रियक्षन काराते है remedy इन दे प्रिजन्स ओफ और पावडर यह जो फीई है वो कोपर है ठीक है और कोपर फीर रması कान पावडर में है oh Fulman फिर Supple Castle ठीक है आइज कि दैजूनियम साल्ट के रिएक्षछन कराते है इन हैल ज़ाराय का लोट से ञंगा investments है शूबन यहां लिएक्शन केवल वह वह जए खेया है महत् ही सीम्धा से राडल मैं बनाते एक्षेंशन के षक वॉट पॉपर पाउडर बोरिंदま कि तो हमारे यह रियक्षिन कहलाते है गटमन Приक्ष्ट रियक्षिन कहला तो यह रियक्षिन यही तीज़व कहीं शेंटे हैं अगली हूं परदे अपनी third reaction की तरफ अब हम बात करते हैं अपनी third reaction Regal 3 बाल skimmin reaction हम अपना डाई पना सर्ट से हम बनाते हैं थीजया चाहिए है वह फलूरीन कैसे बनाते हैं तो भी तो दो सर्ट करते चलना है तो होता है कि बाल्स स्किमिन रियक्शन में तरिकुन आफ में भाल वह आपको भूलना नहीं है दाइजूनियम सॉल्ट से बना लेते हैं फ्लोरीन बना लेते हैं अब इसमें हमारा क्या होगा और अलग यूज होगा ठीक है तो अब हम क्या करता है हमें डाइजूनियम सॉल्ट की रियक्शन कराते हैं देप्रिजेंस ऑफ 행복 4 हमारा χभी प्र होता है फ्लोरोवॉरीककि एसेड टिक है यह हमारा क्या कर लेगा HCL बना लेगा तो हमारा क्या होगा क्या बचेगा हमारा N2 BF4 बचेगा तो हमारा N2 BF4 बचेगा अब हमारा क्या होगा इसको अगर हम heat करते हैं तो यह क्या होगा decompose होगा तो हमारा N2 gas बहार निकल जाएगी और फिर हमारा क्या बचेगा B F 4 बेंजीन बचेगी बेंजीन बचेगी तेन हमारे B F 4 बचेगा और प्लस हमारी N2 बचेगी अब क्या होगे जो B F 4 है वो क्या होगा highly highly unstoppable होगा तो जब हमारा याने की फ्लोरो बोरिक ऐसी highly unstable होगा या क्या काम करेगा डाटक करेगा बैंजें और केसी कंपाउन पडीक के और वहां से बना ले बहुत्व एक आहां एक और फ्लोराôi मोलतल और एक प्लोराइज जाकी कहां गलगा नंज पर फ्लोराइज बना लेर लगा ऐगा अग Ale k parecer को दो तो यह हमारी के जातte है होता है तो हमारा हम अगर हम हहाएं तो होता है बाल इसके मैं येक्षिन बे क्या होता है थ्का ये ख्यानारीch निव' हना निम États ठागे बोड़नेशन होता है किसका डाइजॉननेम सॉल्ट कर तो अब हम अपनी next reaction पर जाते हैं ठीक है जो कि reaction number 4 अब हम बात करते हैं अपनी fourth name reaction की जो है फिंकल स्टाइल फिंकल स्टाइल रेक्शन तो basically इस name reaction में हम ही क्या होता है कि हम X यानि कि X क्या होता है है हम होते हैं तो हम क्या करते हैं CL और BR ठीक है कोई भी ऐलोजन हो सकता है उससे हम क्या बनाते हैं आयोडीन बनाते हैं ठीक है तो हम एक्जाम्पल के लिए लेते हैं टू क्लोरो ब्यूटेन अब आयोपीसी नेमिंग तो पड़ी होगी 10th में भी है 12th में भी है पूरा पूरा चैप्टर है इसका अच्छा खासा ठी बनाते हैं इत्थ मित्थ प्रॉप ब्यूट तो सेकंड कार्बन पर क्या है क्लूरीन तो विए क्या हो जाएगा टू क्लोरो प्यूटेन चिक है इसकी हम रियक्शन करते हैं रिप्रिजेंस ऑफ सोडियम आयोडाइन गी ने आई और पोटेशियम आयोडाइन की की आई और द्राइसटून फिर हमारा क्या होता है यह हमारा si al क्या होगा पोकर मलं होगा क्योंस बहुंद बनालेगा ऑं फिर क्या होगा यहां आ जाएगागा योलकी बन्गापने हमारे से लिएक्षण कराूंboom हमारे सकते हैं हमारे सकते होने बता है , smoking NO3 ,utarate हमारे सब्सक्राइपمة जिर्स देख़ा है , हमारे सकते ते हुक रिक्सक्षन फ्रिंकल स्टीन करें अंटने सब्सक्राइंटेश कऱके सर्ण करने Table स्वार्ट तब करनेश कि मीएगेखक आयोडिर पौनी इजिखरएंट चेता करीक्षाहिएm कौन सा रियेजेंट यूज करके हम क्या बनाते हैं क्योंकि अगर हमें पूरी की पूरी reaction लिख्या जाते हैं और हम रियेजेंट लिख्या गए निरह बात ठीक कोई इसम रहे होना तो उसका रियेजांट रियेजेंट यहां पर पाली स्कमीन एक्षन होगी तो जया होता है लुट 20 इसकिम निए घुरियाइजनट, वो हमेस, क्यो था रखाल लुट थे यह और हम याद रखने वाली चीज़ और वोẸ्त आदो प्रेटर्में, क्यों प्लेटाइजकर यह ऊड़ाईड कल्म गवे इसाले क españ है, आगे हम मूव उन करते हैं हमारी नेक्स्ट रेक्शन पर जो की है फिफ्त रेक्शन तो हमारी नेक्स्ट रेक्शन है स्वाज रेक्शन तो स्वाज रेक्शन में हम क्या करते हैं कि हैलो एलकीन यानि की आर एक्स हलो एलकीन की रेक्शन कराते हैं in the presence of AGF, HG2F2, HG2F2 और COF2 ठीक है बेसिकली AG कौन सा? AGF हो हमारा होता है Silver Fluoride, HG2F2 है हमारा Mercuris Fluoride और COF2 है हमारा Cobalge Fluoride ठीक है तो हमारा क्या बनता है? Fluoroalkene बना लेता है तो यही रियक्शन दिहान रखना कि हम AGF, HG2F2 और COF2 की प्रिजेंस में रियक्शन कराता है और हमारा A, G, F होता है Silver Fluoride हमारा Merkuris Fluoride CO, F2 है हमारा Cobalt Fluoride नेक्स्ट हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट नीरेम रेक्शन करने के लिए नेक्स्ट रेक्शन है हमारी वूद्स रेक्शन ठीक है वूद्स रेक्शन में हमारा क्या होता है कि हम क्या करते है Alkane की preparation करते है ठीक है Alkane की preparation करते है वूद्स रेक्शन में तो हमने क्या लिया है 2RX याने की जिसकों भोलते है Alkyl Halide ठीक है इसकी reaction करते है हम in the presence of sodium और ट्राइथर ठीक है ट्राइथर की presence में रेक्शन करते हैं याद रखना हम जबी भी वूद्स रेक्शन में Alkyl Halide से Alkane बनाने के लिए हम reaction करते हैं तो हम Dry Ether ही लेते हैं क्योंकि अगर हमने मॉस्चराइजर इथर लिया तो वो क्या करेगा अपना alcohol बना लेगा तो इसलिए हम Dry Ether लेते हैं तो Dry Ether लिया हमने और तो हमने यह क्या बना लिया RR Alkyne बन गया और 2 NaX यादि कि Sodium Halide यह अलग बन गया तो हमारा क्या होगा देखो यह जो Na है यह इसके साथ NaX बना लेगा 2 NaX बना लेगा क्योंकि हमारे 2 Rx है ना तो यह NaX बना लेगा 2 तो हमारे कितने आर बचे 2 R बचे यहां पर यह RR क्या हो गया Alkyne हो गया पूर एग्जाम्पल के लिए हमारे 2 ग्रूप्स है उसके C, CH3, BR और Na Dry Ether की प्रिजन्स में रेक्शन हो गया तो हमारे क्या बन गया CH3, CH3 बन गया और प्लस में यानि एथेन बन गया प्लस 2 NaBR हो गया हमारा Sodium Brumarid ठीक है तो यह हमारी रेक्शन थी Woods रेक्शन नेक्स समझाते हैं अपनी अगली रेक्शन के पास और वो दिखते हैं वो कौन से रेक्शन है नेक्स हमारी रेक्शन है इसमें हम क्या करते हैं इस रेक्शन में बनाते हैं Arryl ठीक है हम Arryl बनाते हैं तो जब हम क्या करते हैं Arryl Halides Arryl Halides की रेक्शन कराते हैं Sodium ठीक है 2 Na से तो In the presence of dry ether तुमारा क्या होता है तो 2 है तो 2 Benzene भी होगा 2 X भी होगा हमारा क्या होगा 2 Benzene भी होगा 2 Na X यहां से Na X भी होगा ठीक है तो यह जब हमारी 2 Benzene होती है तो उसको बोलते है 2 Arryl Group और यह हमारा Sodium Halide ठीक है यह हमारा Sodium है और यह हमारा Arryl Halide ठीक है यह रेक्शन थे हमारी अगर हम Next रेक्शन के Next reaction को से दिखते है उसमें क्या है Next reaction हमारी Woods Fitting Reaction ठीक है इसमें हम क्या करते है Arryl Halide Arryl Halide की रेक्शन करते है Sodium और Alkyl Halide से ठीक है Sodium और Alkyl Halide से In the presence of dry ether तो हमारा क्या होता है Alkyl Arine ठीक है Alkyl Arine बना लेता है और NaX हमारा अलग हो जाता है तो देखो यार यार ये देखो Arryl Halide है इसकी रेक्शन करते है Sodium से और Rx से तो मारा क्या होगा ये यहां से Na है तो ये NaX बना लेगा तो ये यहां से NaX बना लेगा और R हमारा क्या होगा बेंजीन पर लग जाएगा ये हमारी वोट्स फिटिंग रेक्शन थी Next हम मूब ओन करते हैं अपनी Next रेक्शन के पास जो है की कॉलम भी Next हमारी रेक्शन है कॉल्ब शेमिट रेक्शन तो basically कॉल्ब शेमिट रेक्शन में हम क्या करते हैं sodium phenoxide से हम क्या बनाते हैं हम बनाते है cellic cellic silic acid ठीक है तो हमने लिया sodium phenoxide जिसका formula होता है C6H5 ONA ठीक है reaction कराते हैं carbon dioxide ठीक है temperature होता है 400 Kelvin और pressure होता है 47 तो हमारा बन जाता है जब हम फोर तो सवन अइटमोस्पेर इसका प्रेशर रहना चाहिए दैन हमारा क्या होता है कि हमारा जब हम फिन ओक्साइड की रेक्शन काते है का अर्बन डायोकसाइड से तो हमारा क्या होता है यह सी ओक्साइड की रेक्शन कार्बन डायोकसाइड से कराते हैं तो हमारा बना लेता है यह ओसी डबल ओन और हाइड्रोजन पॉंड इसके पैंजीन के ओपर होता है तो हमा उसके बाद हमारा री अरेंज्मिंट होता है तो री अरेंज्मिंट में ओएड्रोजन के रूपह आ जाता है और यही इस श्रुक्चर में कर लाती है सोडियम सली से लेट ठीके है उसके बाद क्या होता है हमारा इसकी रेक्शन कराते हैं दब प्रिजंस ऑफ अधिया आ जाता है और वह या जाता है तो यही जो स्ट्रेक्चर है हमारी होती है सली सलीच असीड ठीक और इसका नहीं नेम भी है कि है रिमर्टिमर् Salt प्राइप सद्वाथ सलिसेल रिक्षसद कि बनाते हैं तो हम सलिसलिक एसिड किससे बनाए था हमें सलिसलिक पिस से बनाता धा लाइ फटिं शी natural त॥ा ही और शी पित्ली क्या है विल न्युद्र से बनातारा है विए ओऩिन्ट हुपी है्विंट था क्या रिक्र ăn। याद कर वेदिंटेश्चिर हो था ली गाएफ इस तूय बनाते हैं ब्हुराइच्ट सिरेट ली से जिर दोम ने वेच इस सोडियम हाइट ऑग्साइड और टेमपरेचर केतना होना चाहिए 340 कल्विन तो जब हम फिनॉल की रियक्शन इनके प्रिजंस में कराते हैं तो हमारा क्या होता है हमारा बन जाता है 2-Hydroxybenzene buldehyde इसका Iupac name है और इसका ... ने अपनी रियक्शन पर ज़से पिचर के छलते हैं गितव detection है इसका आरे i किक्या क्याँ क्या बनाते हैं चाहिए बैजीन से बनाते हैं तो हमगा। बैजीन से बनाते हैं डयला त्धीत नला बैजीनलाइ्चिव Kritsyee बैंजीनलाइड इन आप समय बाते हैं जाहिए लाहिए लोकाइड इन एक्षियर समय चाहते हैं एक्षर सन्च भी ये में बैंजीनलाइड कोपर क्लॉराइड अपुमार शीजनलाइड पिता है की जब हम benzene की reaction कराते हुआ हैए यह इसकी होता है यह हमारा कि क्लोराइड और हमारा किसे उपर आ गएक नहुआ लुके अ